अब आप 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 अ नमस्कार स्वागत है आप सभी का प्राइम डिवेट में मैं हूँ आपके साथ शिवम यादव आज ही के दिन 46 साल पहले एक फैसले ने पूरे देश की आवाज को दवाने का काम किया था ततकालीन प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी ने खुद को बचाने के लिए पूरे देश को सजा दे डाली थी इंद्रा ने जब देश में आपातकाल लागू किया तब नाजाने कितने ही बेवनाहों को जेलों में बंद कर दिया गया और नाजाने कितने ही लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा चार दशक पहले लागू हुए आपातकाल की यादें आज भी दर्द दे जाती हैं कि कैसे लोकतांत्रिक मूल्यों की हत्या की गई थी और कैसे सम्विधान की आत्मा को कुशला गया था ये रिपोर्ट देखिए उसके बाद चर्चा जारी करेंगे जब देश आजाद हुआ तब भारत में सम्विधान का निर्माड किया गया और ये उमीद की गई कि देश इस सम्विधान के अनुसार ही चलेगा सम्विधान में अनुच्छेद 12 से 35 तक नागरिकों को मौलिक अधिकार सौपे गई हैं उन्हीं मौलिक अधिकारों में अनुच्छेद 19 का दिया गया है जिसमें वात्के और अभिव्यक्ति के स्वतंतरता नागरिकों को दी गई है लेकिन 25-26 जून 1975 की वो काली रात जब सिर्फ जिद के चलते भारत की आजादी पर आपातकार लगा कर कुठारा गात किया गया था भारत में लगी एमर्जंसी की घटना को चार दशक से भी ज्यादा का समय बीच चुका है लेकिन जब जब इसका दिन आता है तो हर बार इसकी याद भी ताजा हो जाती है भारत के इतिहास में ये पहला मौका था जब देश ने इस तरह का दौर देखा था आपात काल की घोशना के साथ ही देश के नागरिकों के सभी अधिकार भी खत्म हो गए थे ये सही मायने में सकता पक्ष और लोगों के बीच एक ऐसे संगर्ष की शुरुआत थी जिसमें आखरी जीत भी लोगों की हुई थी आईए आपात काल से जुड़े कुछ बिंदूओं पर नजर डाल लेते हैं प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी ने 25 जून 1975 की रात को देश में आपात काल की घोशना की ये आपात काल 21 मार्च 1977 तक 21 महिने के लिए लगाया गया था 12 जून 1975 को आए इलाबाद हाई कोट के फैसले ने इंद्रा गांधी के सियासी जमीन को हिला कर रख दिया जजजग मोहन लाल सिन्हा ने उन्हें चुनाव में अनिमित्ताओं का दोशी पाते हुए उनकी संसत सदस्ता 6 वर्चों के लिए रद्द कर दी इतना ही नहीं कोट ने उन्हें 6 साल तक चुनाव लड़ने से भी रोक दिया था संजय गांधी ने इंद्रा गांधी को सलाह दी कि वो आपातकाल की घोशना कर इस समस्या से बच सकती हैं संजय गांधी की सलाह को मानते हुए ही इंद्रा गांधी ने आपातकाल की घोशना कर दी इस घोशना के साथ ही इंद्रा गांधी के बंगले से एक नारा भी निकला जो इंद्रा इस इंडिया का था आपात काल और इसके खिलाब जो विरोध प्रदर्शन हुए उसका नतीज़ा था कि इंद्रा गाधी अपनी सीठ हार गई देश में आपात काल लागु किये जाने की 46 वर्षी पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने कॉंग्रेस पर जोरदार हमला बोला उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की तक काली इंद्रा गांधी सरकार ने ना केवल हमारे लोगतंतरिक मूल्यों को कुछला बलकि हमारे महानुभाओं की एतियासिक विरासत को भी अंधेरे में रखा था आपात काल की बरसी पर पियम ने उन महानुभावों को याद किया जिनों ने एमर्जन्सी का विरोध किया था और लोकतंत्र की रक्षा की थी प्रधान मंत्री ने टूइट में लिखा डार्क डेज ओफ एमर्जन्सी को कभी भुलाया नहीं जा सकता है 1975 से 1977 की अवधी में संस्थानों का विवस्तित विनाश देखा गया आएए हम भारत की लोकतंत्रिक भावना को मजबूत करने के लिए हर संभव प्रयास करने का संकल्पने और हमारे सम्विधान में नहित मूल्नियों पर खराउतने बता दें देश में 25 जून 1975 से 21 मार्च 1977 के बीच 21 महीने की अवधी तक आपात काल लागू रहा इंद्रा गांधी उस समय देश की प्रधान मंत्री थी जज जग मोहन लाल सिनहा का एक ऐसा फैसला जिसने आपात काल की प्रश्ट भूमी तयार कर दी थी जज जग मोहन लाल सिनहा ने चुनाओं में अनियमिता के चलते इंद्रा गांधी की संसत सदस्यता 6 सालों के लिए रद्ध कर दी थी साथी 6 साल तक इंद्रा गांधी के चुनाओं लड़ने पर भी रोक लगा दी थी बस ये एक फैंसला था जिसने इंद्रा गांधी के अंदर का तानाशा जगा दिया था और उन्होंने पूरे देश में आपातकाल लागू कर दिया जिसके चलते जाने कितने ही लोगों को मौत के मूँ में जाना पड़ा और जाने कितने ही लोगों का 46 साल पुराना दर्द आप दिखाई देता है अजा सना के रिपोर्ट प्राइम टीवी तो वाकई में आज भी आपातकाल की वो यादें लोगों के जहन में ताजा हैं आखिर आज की राजनीति के परपेक्ष में इमर्जेंसी की बात क्यूं होती है आज हम इसी पर चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले हम आपका अपने मेहमानों से परिशे करा दें हमारे साथ अनीता अग्रवाल जी जुड़ी हुई है जो की बीजेपी की प्रवक्ता है साधी साथ अंशु अवस्थी जी कॉंग्रेस के जुड़े हुए है और हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार संजय श्रिवास्तव जी भी जुड़ चुके हैं आज इमर्जेंसी की बात हो रही है तो सबसे पहला सवाल अनीता जी मैं आप से पूछना चाहता हूं इमर्जेंसी कॉंग्रेस ने लगाई थी बरसी कॉंग्रेस को मनानी चाहिए लेकिन हर साल आप बरसी मना के क्या संदेश देना चाहती है अनिता जी क्या मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है आपके वाज आ रही मेरी आवाज आ रहने है देखें इस पर जुल्म होता है उसको अमेशा वात याद रहती है लेकिन अगर जो जुल्म करता है वो भूल जाता है कि मैंने क्या किया। लेकिन जो सहता है और जिसको पता है जिसने से कड़वा घुट पिया है। उसको वो ची सारी जिन्दगी को रेंती है। वह हट जाता है आपको उद्दुक का याद मेशा मरते दम तक रहेगा कि फुला आदमी ने मुझे इतना कष्ट दिया इतना कष्ट दिया वह बन जाता है तो वही चीज है हम लोग अमर्जेंसी को इसलिए भूल ही नहीं पाते क्यों कि हमारे पूर्वज के लोग जेल मेरे य करना मतलब जो हमने सुना उसमें अमरे लोग अथार मेरे चेल में रहें और उनके बच्चों के साथ उनका क्या हाल राज पढ़ निपाए जा निपाए उनको क्या बूलेंगे वह लोग क्या वो चोटे बूलेंगे चाम सकते हैं जो आप कहेंगे हम उसको तो यही चीज़े हैं जो जुल्म करता है उसको तो याद ही नहीं तो अपना ट्राइब निचा दिया लेकिन जो सहत है वह हमेशा याद रखता है कॉंग्रेस की सरकार ने उस वक्त लोगों पर जुल्म किया और शायद यही वज़ा है कि वो हर साल बर्सी मनाती है क्या कहेंगे आप जुल्म मतलब आती हो गई कि लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डावें बिना ससूर के बिना किसी उसके सोचिय और सोच के डर लगता है वहां तो हुआ था उस समय अज अग्शुवस्ति जी क्या मेरी आवाज आप तक पहुँच रही है कोई बात नहीं किसी तखनी की खामी के करान हमारे जो कॉंग्रिस के जो प्रवक्ता है अनिशुवस्ति जी उनसे हमारा संपर्क नहीं हो पार लेकिन लगातार जिस तरह से अनीता अगरवाल जी जो बात कह रही है कि उन पर जो जुल्म किया गया बस उसी को याद किया जा आज जिस तरह से एमर्जैन्सी को लेकर और जो भी चर्चाय हो रही है उसको आप किस तरह से देखते हैं उस पूरे मद्यकालेन और आधुनिक तीनों इतिहास उसे पढ़ाय जाते हैं और उससे सीख कर ही आगे कुछ रणीतिया बनाने की आरागे की जिन्दगी जीने की उसे सिद्धत दी जाती है तो मेरा इमानना है कि राजनीत में इमर्जिंसी एक वो कड़वा सच है जिसको विपच्छ भ जगमोहन सिनहा ने जब इंद्रा गांधी का निर्वाचन कदाचार की आरूप में रद कर दिया था राइवरेली का वहां से इसकी प्रिष्ट भूम तयार हुई लेकिन मैं आपको बताता हूं कि इसकी प्रिष्ट भूम एकाहत्तर से ही तयार हो गई थी जब बांगला दे सीटे आई कॉंग्रेस की तो लगा कि विपच्छ साफ हो चुका है अब उसको कोई रास्ता नहीं दिख रहा है इसी बीच में मैं आपको बताता हूं कि 1973 में गुजरात में छात्रों का एक आंदोलन हुआ और वह आंदोलन इसलिए हुआ कि हॉस्टल में जो खाना था मैस थ था वो पढ़ा दिया गया था धीरे धीरे वह एहमदा वास से निकल कर पूरे गुजरात में फैला और इस तरह देश में भी यह आंदोलन फैला सिर्फ एक मामुली आंदोलन था चात्रों का लेकिन याद करना चाहिए लोगों को आज कि आंदोलन किस तरीके से बड़े-ब भाई पटेल थे उन्होंने उनकी बर्खास्तिकी की मांग की और कहा कि विधानसवाब भंग की जाए और कॉंग्रेस की सरकार केंद्र में जो थी इंदिरा गांधी की ती ताकतवर होने के बाद भी उसे जुकना पड़ा दबना पड़ा और विधानसवा भंग कर दी गई और चिमन भाई पटेल को बर्खास किया गया दूसरी बात यह है कि उसी बीच 73-74 में ही बिहार में गफूर की सरकार थी उसके खिलाब भी छात्र अंदोलन शुरूवा जिसके नेता जैप्रकास नारायन उभर कर आए और इसलिए कहा जाता है कि छात्र और युवा अंदोलन क प्रलेता या फिर कहिए कि उसके जनक के रूप में जैप्रकास नारायन को याद किया जा सकता है पटना में उनका एक सभा चल लही थी जिस पर पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया नाना जी देश्मू के एक नेता हुआ करते थे उन्होंने और उनके अंगर अच्छक ने क देश में एक ही आवाज एक प्रकास जैप्रकास जैप्रकास अंधकार का एक प्रकास जैप्रकास जैप्रकास इस तरह करके नारायन चलने लगा जिसके बीच में ही सारे नेताई कठे होने लगे लाम बंद होने लगे ये बात है चोहत्तर की उसी बीच में इतना दबा कि जगमोहन सिनहा को इंदरा गांधी का निर्वाचन रद्द करना पड़ा एक घटना तो यह हुई उसके बाद ठीक जो 24 जून की घटना थी वह बड़ी महत्वपूर्ण थी कि सुप्रीम कोट में इंदरा गांधी गई और वहां जस्टिस कृष्णा आयर जो आवकास कालीन बेंच के जस्ट थे उन्होंने रहाद दे दी उन्होंने ये तो कहा कि इंदरा गांधी मतगर्णा में जो लोग सवा मतगर्णा होगी उसमें भाग तो नहीं ले सकती हैं लेकिन प्रधान मंतरी पतपर वो बनी रह सकती हैं इसी का लाव मिला उन्होंने तुरं सिद्धार स इस्तेमाल करके उन्होंने रातो रातो प्रिष्टभूम तेयार की यहां एक मज़िदार बात मैं अनीता जी को भी बताऊंगा बहुत ही अच्छी बात एक और सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है मैं अभी आपको दुबारा लेकर आऊंगा इसी मुद्दे पर लेकिन अभी अन हमने उस समय बताएं कि आपने मालूम है क्या सिति ती अगर आपको व्यक्ति को यह देख रहे हैं संग का है या उस्सें जनसंग पाल्टी थी और जनसंग पाल्टी का कोई भी व्यक्ति दिख जाता था सिंपल जो उसको ले जाएक अंदर डाल देते थे जेल में और क्या कह सबसे बड़ी बात है कि जो आज हम लोगतंत की है और उस लोगतंत के आप बात कर रहे हैं लोगों को आंती प्रम यॉजना हम सब देर है वेक्सिन अम फ्रीन लगा रहे हैं और जो पोल वेक्सिन की लेकिन हमारी तुन्ह उन्से कर रहे हैं बताइए तुन्ह उसे कर रहे हैं जो कि प्रक्राइब का सब्सक्राइब हैं जो हैं जनता के बीच से निकले हुए हम सोने का चमझ लेकर नहीं पेदा हुए संगर्ष करके आये हैं कार्ग जंता के बीच से आएं लोग तांतिक पार्टी अमारे साथ मौजूद नहीं है आप कहिए लेकिन जब वो जुड़ेंगे तो वो भी आपकी सवाल का जवाब देंगे मैं इस वक्त संजेश शिवास्तव जी से पूछना चाहूंगा आप से तमाम सवाल हैं जो मेरे जह उनकी जो कमिया हैं उनी का फाइदा कॉंग्रेस सरकार ने उठाया था बिल्कुल शिवाम आपने सही कहा कि उस समय भी हमेशा से होता रहा है कि सम्विधान की आन में ही उसका दुरुपियोग भी होता रहा है और जब 1975 की यह बात होती है एक बड़ा रोचक किस्सा में यहा बुद्धी करके इसी को लिकर लिखा है और यह शब्द भी जैप्रकास ने ही इस्तेमाल किये थे जब उनको जील ले जा रहा था तो उसी पर मैंने एक हटके लिखा था इसले मुझे बहुत ही अच्छे तरीके साही मार्जेंसी को मैंने पढ़ा है बड़ी सिद्दत से उस से महसूस किया है कि उस समय क्या हालात रहे होगे तो जनरलिस्त के तौर पर मैंने यह सब किया था तो मैं आपको वता रहा हूं कि चंदर सेखर जो है वो दो लोगों के साथ रीगल सिनेमा जो कनाट प्लेस में है वहाँ पर सोले फिल्म देखने गए थे शाम को शाम का शो देर में निकले आठ नो बजे तो उनको मलकानी साहब मिल गए रास्ते में और नहीं फिर और दयानन सहाई भी थे यह दोनों ही विपत्च के मजबूत नेता थे तो इन लोगों ने बताया कि अरे बहुत जबरदस्त भासर दिया आस तो जैप्रकाश ने रामलेला मैदान मे उस भासर में ही इमर्जेंसी एक 24 घंटे के अंदर क्यों लगी उस भासर में दो लाइने थी जिसमें जैप्रकाश नारायन ने पुलिस और सेना दोनों से विद्रोह करने की मांगी उन्होंने का सरकार का समर्थना बंद कर दें सरकार की बात ना सुनें तब ही सरकार हिल में बैठकों का दौर जारी हुआ और देर रात में गांधी प्रतिष्ठान जो दिल्ली का है वहां पर जैप्रकास नारायन को गिरफ्तार करने पुलिस पहुंच गई यह बाद संद्र शेखर को पता चली तो वह तमाम बड़े नेताओं के साथ वह भी प्रकास नारायन को रखा गया था वहां तब तक पीलू मोदी मलकानी अशोक महता बीजू पतनाय जो नवीन पतनाय के पिता जीती यह तमाम बड़े नेता रामधन सभी पहुंच गये सभी से कहा गया कि देखे अभी तो इनको कहीं और ले जाया जाया रहा और आप लोगों को कहीं और तो सब सकते में आगे क्या सब के खिलाप वारट है वहीं से सारे नेताओं को अलग अलग जगों पर जेल बेद दिया गया तीन बजे के बाद जैपूर में जो महारानी गायत्तरी थी उनक तो वहीं अरस कर लिया गया तो तमाम बड़े नेताओं को पूरे देश में जहां भी वो थे जैसी भी स्थिती में थे उनको जेल में डाल दिया गया उसमें लालू यादो भी थे मुलाहिम सिंह यादो भी थे तमाम ऐसे नेता थे जो आद मौजूद भी है और वह खूभी कि जितने भी मीडिया संस्थान से थे वहाँ पर एक एक शक्स वहाँ पर पॉइंट किया गया था वहाँ पर रखा गया था कि आप ये नजर रखी कि कौन क्या चाप रहा है बिल्कुर सही आपने का इससे मुझे याद आ गया कि illustrated weekly magazine हुआ करती थी एक अगबार था उसमें पढ़िया उसके संपात है खुस्वन सिंग जी जी जो है वह इस आपात काल के कट्टर समर्थक जे इंद्रा जी के बड़े फैन थे और उसमें एक नारा भी देवदत बर्वा जो कॉंग्रेस के अध्यर्च हुआ करते थे 75 में उन्हों नहीं नारा दिया था कि इंदिरा इ एक मीटिंग हो रही थी जहां दोपायर का भोजन भी था वहां खुष्वन सिंग जैसे पहुंचे तो उन्हें याद आए करे खुष्वन सिंग का अखबार है जिसने यह लिखाए लिकली में चपा है उन्होंने कारवाई के आदेश दे दिये तुरंट बात में खुष्व और एक बात और बड़ी महात्वपूर है समर्थक जो नहीं भी थे वो समर्थक हो गए थे क्योंकि आप जानते हैं कि सत्ता के हनक के आगे किसी का कुछ चल नहीं पाता है जैसे अभी अनीता जी लाग कहें लेकिन कमो बेस वैसी इमर्जेंसी तो नहीं लेकिन आपने जो ब टार जी आती हैं जिसका डर से वपिपक्षि के नीता बोलन ही पाते क्योंकि कहीं नहीं थक्ति लिए नाई हो आज जो किसान अंदोलन करा रहा है कौन करा रहा है क्यों नहीं होता है क्या एसा नहीं हो रहे हैं लेकिन विपक्ष आज हर चीज में विरोध करना है लेकिन अज विपक्ष कह रहा है जैसे दारा 370 है लेकिन विपक्ष को बहार करें क्यों हम करेंगे आप बताएं वो सही है आज दिगविजे सिंग्स पर भ्यान दे रहे हैं कि उसको ब्यार करें क्या गलत निर्डे सब्सक्राइब नारा देते चले आर नारा देते वो कश्मीर हमारा है वो हम लोग नारा देते जन्नम से देख रहे हैं और आज हमने अगर वह तारा 370 अट आई है तो उसको बाहल करने की बात कर रहे हैं अब कल मोदी जी ने सारे वो लोगों को बुलाया है वाके नेताओं को उनके साथ बैठक के उसके बाद हो जाके कह रहे हैं कि नहीं जी हम दोसको बहाल कराएंगे तो क्या मला आप ऐसी स्थिति को माले क्या ऐसा दो है विपक्ष को पूरा अधिकार है क्या आप ये विपक्ष कितना बोल रहा है मोदी जी को कितनी गाली विपक्ष देता है जो किसान आंदोलन कर रहे हैं उनकी जब रिपोर्टिंग की जाती हो तो उस रिपोर्टर को जेल में डाल दिया जाता है क्या ये लोगतंत्र है किसी रिपोर्टर को जेल में डाला गया खाली उनके लिए जो नवन है उस समय जो 26 जनवरी को जो कारवाई हुई बात कर सकते हैं जिन लोगों प्रीट रिट कारवाई उसको क्या क्यों कि वो देश का इतना बड़ा दिवस था उसको आपने काला दिवस बनाने की कोशिश कर दी अपने देश के राष्टी दिवस को जो राष्टी हमारा उस सब है उसको हम यह सहे कि आप मारी बेज़त करें वहां पर आपको जो बात करने सीधे करिए आप 20 जनुवरी वाले दिन आप क्या दिखाना चाह रहे थे इसलिए खाली बाकी ऐसा निए बाकी आप अंदोलन चलाई है अजा शाहिन बार कितना अंदोलन चला है कितना हम लोगों कुछ किया उसमें क्या असी बाते करें सब अंदोलन भी होते हैं सब कुछ होते हैं लेकिन आप आज हमारी तुलना वुसमें ले रहे हैं वाके में हमें सुन के बड़ा खराब लगनारे अरे मोजी जी को तो खुझ कितुनी गालियदी है चाये वाला कह दिया और भार्न की गया दाफिव बोलते रहे हैं मोजी जी लेकिन just को जवार दिया और उन्होंने क्या कौन सा काम ऐसा खराब किया उन्होंने देश को आज कहां पहुचाया आज पूरे विश्वे भारत की गर्मा देखी कितनी उची पहुची है और उन्होंने इतने करोना काल में डेट साल से कैसे उन्होंने अर्थवस्ता को संबाला करोना को संबाला तो पूरे आज कम से कम अमेरिका तब भारत को मांता नीजस को मानता है Nachdam मौत DH को मांता है हमारी आज से हमारे अश्मार अनीशित्र लेकिन आप एसे पर और पर आप परिवार के लगाती ने यह कैसे आप कह सकते हैं सब्सक्राइब कर दो कि यह कांग्रेस की देना क्योंकि वह बॉंड देते थे पट्रोल के दाम ने बढ़ाने के बाद पट्रोल के दाम ने बढ़ाते थे देते हैं उनको बांड देते थे आप इसाल में ले लिजगा तो आज समझाएं बॉंड वह उम्हारी सरकारे दे रहे हैं हमारी सरकार बांड पहले चोथा में की दो आगे किए तो सारे बांड नी पढ़ाए गये पाट्रोल के दाम ना वाश्च विखते दें जो एक खाई पै सब्सक्राइब करोना काल पुरै ठीक हैं के न overflow सब्सक्राइबnisseन कोने हैं पूर्छ करोना काल ठीक हो गया होता चीक है बहree है थोड़ी हिढ़्वर कि गड़ बढ़ हूं नहीं है हमारी नहीं हुए और महराश्चि में चुनाव होते हैं तो पेट्रोल के दाम नहीं बढ़ते पस्चिम मंगाल में चुनाब हो जाते हैं पेट्रोल के दाम फिर बढ़ना शुरू हो जाते हैं जब कोरोना कार कार । की कीमत इतनी जाधा गिर गई कि आम आधमी को PER oke पर्टोल 50 रुपए लीटर भी मिल सकता था क्यों नहीं दाम कम किये गए देखिए मेरी पास सुनिए सबसे बड़ी बात है पर्टोल के दाम जो है पीछे सुर वाइस जाता है और सब्सक्राइब लगातार बढ़ते जाना क्या यह एक तरह की अगोशित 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 हरर की दाल हमने लिविया कांग्रेस के समय तो आज आज दाल देख लीजिए कि ऐसा नहीं के महिंगाई बड़ी महिंगारी महिंगाई को हमने स्थिर किया है लेकिन आज गरीबों तक हमने आवाज पुचाएं उनको सुविधाय दी है आज उनको कि आज देखिए वैक्सिन करा रही है आज आज आम आदमी 847 रुपए का सिलेंडर खरीदता है मेरी बास सुनी एक सेकिट आपने सिलेंडर देने का वादा किया था आपने सिलेंडर दिया कितने ऐसे गरीब लोग है जो 847 रुपए में अपना सिलेंडर भरवा पा रहे हैं बिल्कुल भरवा अपने ऐसा नहीं आज इतने इमांदार नेता है उसके बादो इतनी बाते उनको काई जाती है अब आज हमारे परदान मंति जी फास्टू खर्चा नहीं करते बाहर जाते हैं तो एर्पोर्ट के होटर भी रुकते नहीं पहले परदान मंति जाते थे कैसे जो आला नेरू अपने कपड़े तो बाहर टेक्लिंड कराते थे अब आप बताईए नेरू उस सब लोग उनकी पर शंसा कर रहे हैं हर जुवा उनके साथ हैं उनको मोका तो दीजिए उनको टाइम तो दीजिए पांट साथ साल बेने कितना आगे काम बढ़ा है सारी अमने जो आज कार हो दिया है और आगे भी करेंगे अपनी एक लाइन होती है पार्टी की और उसी के अंतरगत इनको बोलना होता है यह कैसे कह सकती है जो आपने कहा कि एक अगोसित इमर्जेंसी सा माहौल देश में बन रहा है अनिता जी कहने कोई व्रस्टाचार के आरोप आरे आरोप आपके उपर लगते हैं आप जहांस तक नहीं कराती इसने कि विपच्छावाज उठा रहा है इसने हम जाज नहीं कराएंगे क्योंकि विपच्छा के कहना उपर हो जा यूपी में अखलेश का देखा लेकिन जब से योगी आदितिनाज जी की सरकार है मीडिया में जरह बताइए एक आद दो चैनल जिनको सरकारी विज्यापन नहीं मिलते होंगे वही सरकार के खिलाफ खबरी चलाते हैं जो विज्यापन चला रहे हैं उनके एक भी सरकार के ख पत्रकार ने उठा दी आपको बहुत पुराना किस्सा उठाता हूं कि नोल नोटी की खबर एक पत्रकार ने चला दी थी बिल्कुल सब्सक्राइब लगा कि अनिता जवाब में दे रहा हूं सूट बूट की सरकार का आप आप ही के प्रधान मंतरी पे लगा कि दस लात सब्सक्राइब लेकिन आप जाच भी नहीं करांगे तो क्या है अब सब्सक्राइब कर आते हैं कि विपाच को बोलने में तो मीडिया को खिलाख आपने मत दो चैनलों को खबर दिखाने मत दो आज क्या है ये भी तो संब्सक्राइब अगर अभी नहीं होता तो पिछले एक महीने में आप हमें बता दे हाँ पे कि ये बाते मीडिया में दभी जुबान से आपके नेताओं ने कहीं कि मोधिशा और योगी के बीच में सब कुर्टीक नहीं है चाड़े चार साल हो गए केसो पुरसाद मोर्या दो कदम पे रहते यूपी बीजेपी के ट्विटर हैंडल पर मोधी जी का फोटो अटा दिया जाता है आप इसको किस तरह से देखेंगे आप बताईए अनिता जी आप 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 आपने खुद देखा है ट्विटर हैंडल से मोधी जी की फोटो अटा दी गई देखेंगे ट्विटर हैंडल से अटा दीगी इसे इस पर बच जाईए आप मोयोगी और मोधी जी वे आज आप आपने देखा है योगी की मोधी से मिले गए हैं ऐसा नहीं है आप भी जानते हैं हमारी पार्टी एक कारकरताओं की पार्टी है एक देख के मुखिया का किसी कोई आप मुझे एक एग आफ इसा राज बता दीजिए जहां के बीजेपी के ट्विटर हैंडल पर मोधी जी का फोटो नहूं हूँ उत्तरप्रृदेश के प्रदान मंत्री प्रदेश्च पहले कार करता है बाद में वह तो यह कारकरताओं की पालती ऐसा नहीं है और यहां पर कोई एक ज़लेगा डिक्टेटरशिप नहीं है जो है समर्थ से पूरी सब लोग ऐसा नहीं कि राष तोनिया गांदी ने एलान कर दे तो पूरी पालती व आज के समय पे शोशल मीडिया बहुत एक्टिव है अगर कोई ऐसी बात होती है तो आज जो कहते हैं कि आप मीडिया आपको एक उदारन देता हूं आज रवी शंकर आज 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 रवी शंकर पुसाज जी का ट्विटर हैंडल एक गंटे के लिए ब्लॉक कर दिया गया इस वरे ब्लॉक किया गया था कियो किया गये थे सबसे बड़ी बास है कि यह तो चीटर वाले वाले वह बताइब ते शरकार को आदब नहीं है ना चाहती है और ना समझना चाहती है कर देती है कि कुरोना काल में इतने जादा सौन शर्णा अब शर्णताइब व्रणल गाट थे तो आपको बड़ा बुरा लगता है तो अच्छा है बुरा ही कर दे तो खराब है फेज़बुक आपकी कि प्रसंशा करें मोदी जी की प्रसंशा करें तो अच्छा अगर व बुराई करते दुखराब है दर्सन्द धिकत यह है कि आपको पुछ प्रसंद नहीं है संजेजी आपका राइट है आप शोशल मीडिया में कुछ भी लिख्या एसा तो नहीं है कि आपको पकड़ लेते हैं अभी बेंए देखा शोशल मीडिया में लोग मोदी जी को ब्लॉट किया गया कि तो सवाल जवाब आप ज़रें टुटर पे कहरवाई आप नशी तो बाग तो आप ये मानती हैं कि अभिवक्ति जी आजादी पर आपने रोग लगाई है पिल्कुल नहीं गलत हमने गलत काम के लिए रोग लगाई है व्यक्ति की अजादी पर नियाज हमें भी अजाद है आप जो चाहे कह सकते हैं तो कहने दीजिए ना तो कहिए हमने किस्व रोगाई है पिर क्यों आप उनको केस दर्श कर रही है राउल गांदी जी ने रफेल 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 करके किता उनका जूट सामने आया तब आप विपक्ष क्यों नहीं बोले लोग कहां कि इन्नों गरत किया है दिख विजे सिंग आच चिक चिक के कहते हैं कि काश्मीर को आम बाहाल करेंगे धारा 370 का क्यों नहीं कोई बोलता है क्या गलत काम में एकसेप्ट कर ले तो आधर अटनाटि डिवेट में आने थे लेकिन नहीं आए अब नहीं आए अब इपक्ष नहीं आप जिख जी बुश्त से बोल रहे हैं आप अगर कोई कारवwegen करेंगे तो हम गलत हो गए वाँ बहीं वाह आप गलत करिये ना हाँ तो विपक्ष में क्या हमने धारत 378 महाल करें हमने जिंद्गी भर कहा है यही बीजेपी 2004 से लेके 14 तक 17 सुन पंद्रा दिन अब लेकर निकल लगते हैं लेकिन आज अगर पैट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं आप लोग कह रहे हैं कि यह सिर्फ कॉंग्रेस की वज़े से चलिए अनीता ये मैं आपके पास आऊंगा दोवारा सच्जेश शिवास्तफ जी एक चीज हम लगातार देख रहे हैं और लगातार हर कोई यह कहता आ रहा है ना सिर्फ विपक्षी पार्टी के लोग बलके तमाम पत्रकार भी इस चीज़ को कह रहे हैं क्या वाकई में हमा लगाता हैं तब सिक्के के दो दोनों पहलों लगाता हैं और भी जैणाच नहीं हैं और कहीं नहीं तरीके की जो एजिंशिया है वो आज भी उनकी तलवारे लटकती रहती हैं कि जब भी केंदर सरकार का इसारा होता है CBI ED की जाच जो है उन तक पहुंच जाती है फिर जब तक उनकी दया चलती है वो नहीं होती है इससे बचने के लिए अपनी आवाज दबाए बैठे रहते हैं साइध यही बड़ी वज़े है कि तमाम ऐसे मुद्दे चाहे महंगाई क आएं सामने और दूसरी बात इने कारवाई का डर रहता है कि इस सरकार ने जो डर की भावना पैदा कर दी है लेकिन बोल नहीं पाते हम पत्रकार है तमाम ऐसे मुद्दों पर हमें पता होता है लेकिन हमें सभाह कई जाता है । अपना जमीन जायदाद, मकान और यह सारी चीज़े ठीक कर लिजेगा, नहीं तो कली आपके इंकम टैक्स और CBI वाले पहुंच जाएंगे, तो यह एक जो डर बनाया गया, महाल, जिसको कहते हैं, महाल आपने इस तरहें तयार कर दिया है, कि लोग आपके खिलाप होते हुए भी आवाज नहीं निकाल पा रहे हैं, यह एक बहुत बड़ी वज़े है, और शायद नहीं सारा है जो 1975 में मैंने का नहीं, एक छोटा सा अंदोलन था, कि हॉस्टल में मेस का खाने का दाम बढ़ा दिया गया, उसको लेकर गुजरात में जो अंदोलन शुरूआ, कमो बेश वो बिहार में भी छात्रांदोलन के रूप में आया, और सबको पता, अनिता जी आप इंकार नहीं कर सकती हैं, कि इस समय के बड़े-बड़े नेता और उस समय भी वही बड़े नेता थे, आपकी पार्टी के भी लोग भी थे, अटल जी, अडवानी जी, अडवानी जी प्यार करने के पीछे आया, लेकिन जो पहले प्रिष्ट भूम्ती जो बाहत्तर तीहत्तर से चुरू हो गई, वो यही सबते की छात्रांदोलन हुआ, और देश में छात्रांदोलन ने इतनी मजबूत नहीं पकड़ी जेपी के नेतित्त में, कि उस से जो इमर्जेंसी के हा है अब हिपाद के पास उसके बाद भी कौई अंदोलन नहीं ह्या आपने कि सान अंदोलन की बात की किसान अंदोलन का हैёл churchJesus आपने क्या है तो कहीं न कहीं जिस थरीके से बाते थी जिस तरह आपने दबाया से अथा और रही अाम डिशक आर से जो एंख़ाए और ने असकी कि डर का माहौल है। कि डर नहीं था तो आपकी सरकार ने अभी हालही में मुख्यमंत्री केशो मौर्या दिने तमाम ऐसे नेता आपके जो थे मुख्यमंत्री से लेके 36 मुकदमें सबके क्यों वापस ने लिए और अब अपने कारकरताओं से 5000 मुकदमें वापस लेने कि आपकी तयारी हो गई है ऐ अब यह बताइए जो राइनितिक मुकदमें है वापिस लेने उसे क्या दिकत है अब आपके जो रहे हो गई है अब अब यह बताइए जो आपके जो रहे हो गई है तब आपकी सरकार सुप्रीम पोड चली जाती है तब अदालत का देश आपके जो नहीं मानती है जिस वक्त कोरोना चरम पर था अनीता जी जिस वक्त कोरोना चरम पर था आपने कहा कि हाई कोट ने कहा है कि चुनाव कराया जाने चाहिए ठीक है जब चुनाव होने लगे चुनाव हो गए कोरोना चरम पर था ठीक है चुनाव होने के बाद जैसे जिला पंचायत अद्यक्ष की बारी आई आपने तारीखें क्यों बढ़ा दी जब आपको पता था कि लगातार कोरोना का कहर है जैसे आपने चुनाव करा लिए वैसे ही आप जिला पंचायत अद्यक्ष का चुनाव भी करा दी थी उसमें तो बहुत ज़्यादा बीड़वार भी नहीं होती आपको मालूम है जब चुनाव हुए थे तो उसमें योगी जी ने कहा था कि चुनाव को टाल दीजिए चुनाव भायोग से कहा था और सब दली बैठक बुलाए गई तो इन्होंने समाजवादी पालती ने और उनका कि नहीं जी आप चुनाव कराईए आप डर के मारे याँ आप अर्amiliar आपने वेपक्स की बात मानी कि चुनाव भायोग कि चुनाव भायोगा ने भी का, उसके बाद आप बताईए नमुक के हमारे योगी जी टहा पर के आपक डर के मारे आप लोग करना नहीं चाहते रेकिन हमने का ठीक है सब लोग तया और दूसरी तरफ जब समाजवाधी पारटी आप हे किसे का चुनाव आयोग नहीं Ms. लो किसे मना कर सकते हैं लेकिन आप उसको गलत दे रहें गलत बता रहें मैं भी हाई कोड़ में दो के कानून मुझे भी मालूम है करोना पर क्यों नहीं मानती है अगर हमें नहीं है तो हम रेक्षि जिसको हाई कोड़ का आदेश देए वह सुप्रीम कोड जाते ही जाता है वह अचाहिए आपके पास कोई केस हो आप अगर हाट जाएंगे तो आप भी जाएंगे सब्सक्राइब जाता है अगर हम काम करें तो भी हम गलत है और जो लोग गलत करें वह सब सब्सक्राइब करें कहां चलेगे इस मत्रकारों कि बुद्धी ये शोशल मीडिया में के दिए पत्रकार जब इस तरह से होंगे तो हम दुसरे को क्या समझाएंगे पत्रकार को नहीं है कि पत्रकार को लेकर चलते हैं अनिता जी एक सवाल एक सवाल मैं आप से पूछना चाहता हूँ एक सवाल पीएम केर्टका इसाब ना देना कि हिटलर शाही नहीं है कि वो तो जनता का पैसा है पीएम केर्ट का पीएम केर्ट का हिसाब क्यों नहीं दिया जा रहा था किया बात कर रहें पैसा दिया गया जब जगा तो इन्होंने बता तो इन्होंने बता दिए कितने hospital बनाए कितने oxygen लगा दिये किते होस्त और जो हमने पहुचाया वहां उन्होंने प्राइवेट में जाकर बाढ़ दिया चैनल पंजाब की सरकार आपने उन से पूछा कि आपने प्राइवेट से भेजा है इसको प्राइवेट में क्यों बेज दिया आज हमने वैक्सिन 11 लाग डोस पड़ी है लेकिन आप आपने वैक्सिन नहीं लगवाई चैनल पंजाब में हो चैनल जिल्ली में हो आजी आप प्राइवेट में पिछले परोना में 2020 से लेकिए अब तक कितने पैसे आए और कितने का आपने क्या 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 उसकी एक वो मुझे साब जीजिए में क्या इसा होगा सूचना का अधि नहीं को जानकारी को आप किसी को जानकारी नहीं कर आँप करते हैं तो आप कहते हैं के फ्री वैक्षीन दी जा रही है अगर हम पैट्रोल के दाम बढ़ाने की बात करते हैं आप कहते हैं फ्री वैक्सीन के नाम पर जंता का कितना के साथ आप यह बताईए आईश्मान भारत है जन शोदी केंद्र है यह सब नहीं चल रहा कि आईश्मान भारत भीमा योना जो 55 लाग तक हर गरीबों को जाकर पूचिये लोग कितना अच्छा मोदी जी ने काम किया है सब पिम कियर पंड से हो रहा है प्रविजली का भुक्तान होता है पब्लिक जो भी आप दे रहे हैं इसी मुद्धों को लेकर आप सरकार में आती हैं यही जनता से वाजे करती हैं जनता को जनता का विकास करें शुबदाएं शड़क को आपके साड़े-चार साल में गड़ों में तब्दीर कर दिया है ना व अलाबाद जाई आपको खड़े-खड़े मिलेंगे मैंने अभी आत्राई की और मैं पूरा विर्तानत आपको बता रहा हूं आपने यह भूल से वो गड़्धा मुक्त कहा गड़्धा युक्त हो गई सारी सरके अब आप कितना ठीक चलेंगी आज आपको सुनना नहीं चाह आतकवादियों का हर आदमी में डर बैठा रहता था था कचैरी मत जो बंफूर जाएगा मंदिर मत जो बंफूर जाएगा इससे टैची को लवाई इस चीज को ना उठाओ रेलवेशन आज बताइये आतकवादियों कई भैय है किसी को किसे मुख्त कराया था कि सरकार के खिलाब मत जो नहीं तो जेल चले जाओगे सरकार के खिलाब को बोलोगे तो तुमारे खिलाब करवाई हो जाएगी एजिंसिया लग जाएगी ये आप आपकाल जैसा भै नहीं है अरे आप तो चैनल में खुले आम बाहदेश के बादपा के खिलाब बोल रहे हैं आप खुले आम मोदी जी को बोल रहे हैं आप तो ऐक पार्टी है जो हमारे अच्वे कर सरकार बनाकर रही है अगर वो कुछ गलत करेगी तो मेरा गदाइप मैं उसको आईना रिखाउं सकते हैं सबस्क्राइब बोला हूं दंगे की चोट पे बोला आपको जो कारवाई करानी हो पीड़ेपी और सकार करा ले यहां पर यहां पर हम लोग चैलेंज देने के लिए नहीं रहे हैं अनिता जी सब सामने सामने परवाण मेरा सवाल अप संजय शियास्तफ जी से हैं एक अमर्जेंसी जब 25 जून 1975 को जब अमर्जेंसी लगाई गई उस वक्त और नाम बड़ा सामने आया था वो था संजय गांधी का संजय गांधी की भूमिका किस तरह से थी क्योंकि हम अपने दर्शकों को भी समझाना चाहते हैं और दर्शक भी जाना चाहते कि आखिर उनकी भूमिका क्या थी क्योंकि ये बात तमाम लोगों ने कहीं है कि इमर्जेंसी के पीछे कहीं ना कहीं संजय गांधी का भी हाथ बहुत अच्छा सवाल आपने किया और बहुत जरूरी था थो मैंने बताया कि 1975 में जो आपने 12 जून की घंटना का हवाला दिया कि किस तरह से जग्मोवन सिना ने उनका निर्वाचन राइवरिली का रद किया उसी बीच में संजे गांधी बहुत देजी से सक्री हुए और उनकी एक टीम थी जिसमें सूचना प्रसाड़ मंत्री ततकाल भड़ें जो सुन मिलाने वाले लोग उसमें बंची लाल थी और और मेहता ये कैसा चेरा था राजिवंतरी थे उसमें कांग्रेस की सरकार में और उनकी सबसे चलती थी क्योंकि वह आनावदा राइट हैंड माने जाते से संजय गांधी और संजय गांधी की भूमिका थी कि उन्होंने सिधार संकर्रे से कही कि रातों रात ये जो अनुच्छे 352 के तहट इमर्जिंसी लगाई गी उसका प्रियोग किया और सारे ही नेताओं को उनके ही फर्मान पे जो जहां पर था जिस हालत में था रात में दिन में पत्चिस से लेके 27 जून तक सभी विपत्ची पा हर तरीके से इमर्जिंसी एक और आपको याद दिलाओं घटना जो लोगों के जहर में आज भी ताजा है कि उसमें नस्बंदी चली थी नस्बंदी में यह आलम था कि लोग अपने घरों में दो-दो-चार-चार-चेच्छे दिन-दस-दस दिन खेतों में गन्ने के खेतों में अरहर के खेतों में छिपे रहते थे निकलते नहीं थे वहां भी तमाम लोगों को गोली मार दी गई थी तमाम लोगों के हत्याई हुई थी तमाम लोगों की पकड़ पकड़ के उस समय एक रिकॉर्ड आया था कि मुझे वो डाटा मिस कर रहा हूं मैं नेकि 85 लाख से असेमत होते थे या जिनके बारे में कोई सूचना भी आ जाती थी कि ये सरकार के खिलाब जा सकता है उसको तुरंट पकड़ के जेल बेटो संजे शिवास्तर जी तो तमाम संजे गांधी की मैं बात कर रहा हूं और याद करना चाहिए कि संजे गांधी का भी हश रोई चुना हुआ तो समय एक अनुच्छे 49 का भी प्रयोक किया गया था अमेंडमेंट हुआ था जिसमें यह भी हुआ कि राष्टपती उपराष्टपती प्रधानमंत्री और लोगसभाई स्पीकर के खिलाब कोई कानूनी कारवाई नहीं हो सकती है कि इंद्रा गांधी के खिल संजय गांधी को हरा दिया था तो यह पहला चुनाओ था मेटी में जब गांधी परिवार वहां से हारा था उसके बाद राहुल गांधी हा रहे हैं इस प्रती इरानी से तो यह दो घटनाई जो हैं बड़ी बात उकून अनीता जी संजय शिवास्तप जी जो बताना चाह र और संजय शिवास्तप जी आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ इस चर्चा में मौझूद रहे यह वाकई में अगर आज हम एमर्जेंसी की चर्चा करते हैं तो सिर्फ इसलिए कि हमने अपने पिछले कारिकाल में या पिछली जो हमारा हमारा जो समय र जो वरिष्ट पत्रका संजय शिवास्तप जी जुड़े थे उन्होंने तमाम अपनी जो यादें थी वो ताजा की और साजा भी की और उससे हमें और आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा फिलाल इस डिवेट में मेरे साथ बस इतना ही आप देखते रहिए प्राइम टी प्राइम प्राइम